जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, जिन लोगों को कर्ज से मुक्ति चाहिए, यानी जो जातक गले गले तक कर्ज में डूबे हुए हैं, बहुत सारे ऐसे कमेंट आते हैं जो कि ऐसे होते हैं कि कर्ज उतारने के लिए कोई उपाय बताएँ जिससे हम जल्दी से जल्दी कमाकर कर्ज उतार सकें। तो आज की ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए स्पेशल होने वाली है। तो अगर आपके पास कर्ज है और कर्ज उतरने की बजाय दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है, लाख प्रयास करने के बाद भी पैसे नहीं आ पा रहे हैं, पैसे नहीं कमा पा रहे हैं, कार्य में तरक्की नहीं हो पा रही है, बिजनेस नहीं चल पा रहा है, तो इस वीडियो में एक ऐसा अचूक उपाय बताएंगे, क्योंकि ऐसा अचूक दिन आने वाला है जो कि इस अचूक, ये अचूक दिन है, ये 11 मई को ही है। तो इस दिन आपको वो ऐसे कुछ उपाय करने हैं जो बहुत अति शीघ्र आपको लाभ देंगे, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। बस वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। दोस्तों, ये वैशाख का महीना चल रहा है और वैशाख जैसे पुण्यदायी महीने में 11 मई को अमावस्या है, जिसको भौमवती अमावस्या कहते हैं। और ये भौमवती अमावस्या का बड़ा ही शुभ संयोग बना है। अब इसको भौमवती अमावस्या कहते हैं क्योंकि ये दिन कर्ज मुक्ति दिलाता है, आर्थिक समृद्धि बढ़ाता है और उपाय जो करते हैं उनका विशेष रूप पर लाभ होता है। देखिए, जब भी अमावस्या तिथि सोमवार को, मंगलवार को, शनिवार को आती है तो ये विशेष संयोग वाली अमावस्या बन जाती है। जब भी सोमवार को अमावस्या आएगी तो उसको हम सोमवती अमावस्या बोलेंगे। शनिवार को आएगी तो शनैश्चरी अमावस्या होती है। मंगलवार को आती है तो भौमवती अमावस्या होती है और तीनों बहुत लाभदायक अमावस्या बन जाती हैं। अब मंगलवार को अमावस्या तिथि है तो ये भौमवती अमावस्या होगी। हनुमान जी का ये दिन होता है और देखिए हनुमान जी का दिन कर्ज मुक्ति के लिए बहुत उत्तम माना जाता है। ऊपर से ये अमावस्या तिथि का आना, तो आर्थिक संकटों से छुटकारा दिलाने वाली ये अमावस्या होगी। इस बार की भौमवती अमावस्या के दिन भरणी नक्षत्र रहेगा, सौभाग्य नाम का योग रहेगा, साथ में चंद्रमा भी मंगल की राशि मेष राशि में गोचर करेंगे, जिससे ये दिन और अधिक शुभ बन जाता है। तो अब हम जान लेते हैं, चलो, कि आप कौन से उपाय हैं वो जो कर सकते हैं जो आपको सुखी बनाएंगे, समृद्धशील जीवन आप उससे व्यतीत कर पाएंगे। तो आपको क्या कार्य करने हैं। भौमवती अमावस्या के दिन 11 मई के दिन आपको सबसे पहले सुबह जल्दी उठना है।
जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद जब सूर्य उदय होता है तो सूर्य उदय के समय आपको तांबे के कलश में, तांबे का जो लोटा होता है उसमें एक शुद्ध जल उसमें भरना है और लाल चंदन का पाउडर डालना है। उसके बाद गुड़हल का फूल भी उसी में डाल दें, लाल फूल जो होता है। और सूर्य के सूर्य के जो बारह नाम होते हैं, अगर बारह नाम भी याद नहीं है तो ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करते हुए, उच्चारण करते हुए सूर्यदेव को जल अर्पित कर दें। ये कार्य आपको करना है। और अगर आप कर्ज से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आप देखिए एक कार्य करें, एक तांबे का जो त्रिकोण आता है मंगल यंत्र, वो त्रिकोण मंगल यंत्र यंत्र लें। वो पूजा के जो दुकानें होती हैं जहाँ पर पूजा का सामान मिलता है वहाँ पर मिल जाएगा। तो उस तांबे के त्रिकोण मंगल यंत्र को लें और उसे घर में स्थापित करें। नित्य प्रतिदिन उसकी पूजा करें और मंगल स्तोत्र का पाठ करें। और उस यंत्र पर जब पूजा करते हैं आप तो लाल चंदन का टीका लगा दें। इससे आप देखेंगे बहुत ही जल्द पैसे की आवक आनी शुरू हो जाएगी और आप धीरे धीरे अपने कर्ज को उतार देंगे। और इस अमावस्या के दिन मसूर की दाल का दान करें, क्योंकि सोमवार का ये दिन है, सोमवार के दिन मसूर की दाल का दान करना बहुत उत्तम माना जाता है। कर्ज मुक्ति के लिए सर्वश्रेष्ठ भी उपाय होता है। तो इस शुभ योग में, सौभाग्य योग में, मेष का चंद्र राशि में होने पर और भौमवती अमावस्या होने पर इस दान का भी बहुत अधिक फल होगा। तो आप इन उपायों को करें। निश्चित है कि शीघ्र अतिशीघ्र आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी और आप अपने कर्ज को उतार पाएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना।